Hello friends, news आया है कि वो जो इवनिंग न्यूज़पेपर था उन्होंने माफ़ी मांगा है uh, कि उन्होंने गलत न्यूज़ छापा था। हमें लगता है कि बड़प्पन यही होता है कि इसको इसी यहीं में समाप्त करें और ये अपॉलोजी को एक्सेप्ट कर कर आगे बढ़े। हमारे सामने बहुत प्रॉब्लम है कोरोना का, हम लोग को लोगों को खाना नहीं मिल रहा है, बहुत जगह में राशन कार्ड का प्रॉब्लम है, बहुत लोग बाहर में फंसे हुए हैं। तो अभी इसमें कॉन्सेंट्रेट नहीं करके अपने लोगों का हेल्प करने का हम लोग को एफर्ट करना चाहिए। उन्होंने और एक चीज़ कहा था कि media has the freedom to publish anything. Media does not have the freedom to publish anything. Media has the freedom to publish the truth. Media के पास छूट है सच लिखने के लिए, झूठ का प्रचार करने के लिए फ्रीडम नहीं है। तो आप भी हमें मीडिया के बारे में मत समझाएं। मैंने भी टीएनटी 13 साल चलाया, मैं भी जानता हूं कि रिपोर्टिंग और जर्नलिज्म में क्या फ़र्क होता है। अगर आपको अपना राय, निजी राय देना है तो आप उसको रिपोर्ट नहीं बोल सकते। आप वहां में हर न्यूज़पेपर में एक एडिटोरियल होता है, आप एडिट पीस लिखिए, लेकिन उसको रिपोर्टिंग करके मत छापिए, क्योंकि ये against the ethics of media है। Second, freedom is not absolute in under the Indian Constitution. Freedom is not absolute for politician. Freedom is not absolute for the army. Freedom is not absolute for the judiciary, and freedom is not absolute for the media.